बेटी कई बेटे ऐसे होंगे जो चार-पास साल से लगातार कथा सुन रहे होंगे कोई-कोई ऐसा होगा जो नो-दस साल से कथा सुन रहा हो कोई-कोई ऐसा होगा बारा-पंदरा साल से शू पुरान की कथा सुन रहे हो हमारी पुरानी कथाओं को भी निकाल कर देखना सारी कथाओं को निकाल कर देखो कि हमने किसी कथा में ऐसा नहीं कहा कि आप मंदिर में 2-4 गंटे बैठो हमने किसी कथा में यह नहीं कहा कि किसी तीरत में जाकर आप 2-4 गंटे बैठो हम इतना जरूर कहें हैं कि अपनी मेहनत अपनी लगन पूरी रखो कई माताई कह देती हैं कई भाई लोग कह देते हैं आज उसने मेरा दिमाग खराब कर दिया और मेरा पूरा दिन बेकार हो गा एक आफिसन नहीं ये कह दिया कि किसी को डाट दिया और कह दिया कि आज मेरा पूरा दिन ख़ड़ा आज नहीं आ रही क्या उदर की आज खुली है बाहर की कोई कर देता है कि मेरा दिन पूरा खराब हो गया कोई कर देता है मेरा समय पूरा बरबाद हो गया शुपुराण कती है एक जरासा किसी के कहने पर एक जरासा संबोधन या एक शब्द किसी के कहने के बाद में आपका पूरा दिन क्यूं विकार करते है आप अपना समय क्यूं बरबाद करते है किसी ने अप शब्द कहा और आपका पूरा दिन बेकार हो जाए किसी के कहने पर किसी के ताना देने पर किसी के गाली देने पर किसी के आरे ठीड़े बोलने पर आपका पूरा दिन बेकार हो जाता है वो स्रिष्ट नहीं है हर पल हर घड़ी हर छण भगवान शिव के विरल भक्ती को प्राप्त करीए पर उसमें अपने कर्म के प्रती जागरुपता रख कर और मैंने तेरे ही भरोसे मामा तेरे ही भरोसे हवा बिच उनती जावागी बामा तोर हत्तो छण दिना में कटी जावागी भोले में तेरी पता हवा बिच उनती जावागी बामा तोर हत्तो छण दिना में कटी जावागी कोई कह दे तुमसे कि उसके कहने पर मेरा पूरा दिन वेकार हो गया उसके कहने पर मेरा पूरा समय वेकार हो गया उसके कहने पर मेरा पूरा समय व्यर्थ चले गया नई एक बात आपसे पूछें उत्तर दीजिएगा जरा आपके पास में 86,400 रूपे हैं कितने रूपे हैं जम के बुलो जरा 86,400 रूपे आपके पास में अब 86,400 रूपे में से 10 रूपे किसी ने चुरा लिए कितने रूपे चुरा है जम के जम के बुलो जरा 86,400 रूपे में से 10 रूपे किसी ने चुरा लिए तुमारा दिमाग खराब हो गया तुमारा मूर खराब हो गया मेरे 10 रूपे चुरा लिए तो तुम क्या करोगे 86,400 में से 10 रूपे तो चुरा लिए अब 86,390 जो बच्चे हैं तुम उसको फिक दोगी क्या जम के तो बोलो 86,400 रुपे में से 10 रुपे कोई चुडा के ले गया तो तुम्हेरा दिमाग खड़ाब हो गया मेरे 10 रुपे किसने ले लिए और उसमें से अब तुम्हें गुस्सा आगिया तो तुम के 86,390 फिक दोगे नहीं फिको उसको तुम फिकने वाले नहीं हो तुम फिकोगे नहीं उसको और हो सकता है कोई ऐसा बहुत धन पती हो करोड़ पती हो बेभव पती हो तुम फिक भी दे कि 86,390 बचे हमें तो फिकना 10 रुपे किसने निकाल दी है मेरे 10 रुपे चुराए किसने मेरे और वो 10 रुपे के चक्कर में तुम 86,390 रुपे फेक दो कहीं कहीं का हो सकता है पर हमको तो नहीं लगता कि जो समझधार वेकती होगा जो चतुर वेकती होगा वो 86,390 फेकेगा नहीं वो फेकेगा नहीं बोलो रे बोलो 36 गड़वालो फेकोगे नहीं फेक होगे 10 रुपे चले गए न तो तुमने अपने 86,390 रुपे समाल के उसको रख लिया समाल के उसको रख लिया संजो के उसको रख लिया अब इतनी चतूर्ता 36 गड़ वालों आपको है इतनी चतूर्ता पूरे भारत वासियों को पूरे देशवासियों को पूरे राष्ट में जितने बेटे हैं और देश विदेश में जितने कथा सुन रहे हैं उन सब को मालूम है कि 86,400 रुपे में से 10 रुपे कोई चुरा के ले गया तो 86,390 रुपे फेके नहीं जा सकते तो फिर पूरे एक दिन में पूरे समय में हमें 86,400 सेकंड मिलते हैं कितने सेकंड होते हैं जम के वो लोग पूरे पूरे सेकंड होते हैं 24 गंटे का नुवाज लगाया जाए तो पूरे समय को मिला के हमें जो प्राप्त हुया है वो 86,400 सेकंड हमें प्राप्त हुए और 86,400 सेकंड में दस सेकंड अगर किसी ने अपना वेकार भी कर दिया तो निवेदन है बाकी के सेकंड को हमें वेकार नहीं होने देना है बाकी का सेकंड हमें अपना बना कर रहा है तो फिर क्यों कह देते हो कि उसने मेरा दिमाग कर दिया आज मेला पुरा दिन बेकार हो गया काई को दिन बेकार हो गया उसने दस सेकंड बोला उसने एक मिनिट बोला उसने पंदरा मिनिट बोला वो फंदरा मिनिट जाने तो बाकी कर समय तो अच्छा निकालने का वो पंदरा बीस मिनिट जो लडाई हुई जो जगड़ा हुआ जो वियर्थ की बाते हुए वो जाने दो उसके सिवाई जो अच्छा समय है हमारा उसको आप अच्छा निकालने तब परियास को लो